फ्यूचर में स्मार्टफोन कैसे होंगे? एक ऐसा फोन जिसे आप मरे हुए लोगों को कॉल लगा सकते हो। एक ऐसी शादी जिसे वर्ल्ड की सबसे चीपेस्ट शादी कहा जाता है और ये मुकेश अंबानी की बेटी की थी, पर वो कैसे? और पुलिस के यूनिफॉर्म में ये रस्सी क्यों होती है? जानने के लिए बने रहना वीडियो के एंड तक। नंबर ट्वेंटी, आपने पुराने फुटबॉल तो देखे ही होंगे जो कि ब्लैक और व्हाइट कलर का ही होता है, पर पहले बस ब्लैक एंड व्हाइट कलर के ही फुटबॉल क्यों होते थे? तो इसके पीछे एक बहुत बड़ा रीजन था। प्रोफेशनल मैच में ब्लैक व्हाइट फुटबॉल इसलिए यूज किया जाता था ताकि जो लोग ब्लैक एंड व्हाइट टीवी में देख रहे हैं उनको अच्छे से बॉल दिख सके और वो मैच का मजा अच्छे से ले सके। नंबर 19, आपको इन तीन बंदरों के बारे में तो पता ही होगा, जो है बुरा मत बोलो, बुरा मत सुनो और बुरा मत देखो। पर शायद आपको नहीं पता होगा, पर ये बस तीन नहीं बल्कि चार बंदर हैं। इनके साथ इनका और एक अनपॉपुलर भाई है जो था बुरा मत करो। ये चार बंदर हैं, पर फिल्म मशहूर होने के बाद लोग इन तीन बंदरों के बारे में ही जानते हैं। नंबर 18, ये एक fact है कि बिल्ली जब छोटी या मिडिल एज की होती है तब वो हर एक जगह पे म्याऊं करती है, पर कुछ रिसर्च में ये पता चला कि जो अडल्ट बिल्ली होती है वो बस इंसानों पे ही म्याऊं करती है और बाकी वो साउंड बहुत ही कम निकालती है। नंबर 17, क्या आपको पता है सुपरमार्केट में एक भी क्लॉक नहीं होता? ऐसे आप किसी भी सुपरमार्केट में जाओ वहाँ पे आपको एक भी क्लॉक नहीं दिखेगा, क्योंकि इसके पीछे एक ट्रिक है। अगर आपको क्लॉक नहीं दिखेगा तो आपको पता नहीं चलेगा कि टाइम क्या हुआ है, और ऐसे में आप अपना ज्यादा टाइम शॉपिंग में बिताओगे और जरूरत से ज्यादा चीजें खरीद पाओगे। ये उनकी एक बिजनेस ट्रिक है जो शॉपिंग मॉल्स के बीच काफी पॉपुलर है और 99% शॉपिंग मॉल्स में इस चीज का यूज किया जाता है। नंबर 16, नॉर्थ कोरिया में बच्चों को ऐसे पढ़ाया जाता है जैसे कि किम जोंग उन उनका कोई सुपर हीरो और जीनियस है, क्योंकि उनके टेक्स्ट बुक में ये लिखा है कि किम जोंग उन ने बस तीन साल की उम्र में पूरी तरह से कार चलाना सीख लिया था और वो तीन साल की उम्र से ड्राइविंग सही से कर सकते हैं। कई बच्चे तीन साल तक बोलना नहीं सीखते और किम जोंग उन ने गाड़ी चलाना सीख लिया। ये कम्प्लीटली फॉल्स है और ऐसी कई नकली कहानियां हैं जो इन बच्चों को पढ़ाई जाती है। नंबर 15, साउथ अफ्रीका में एक चोर था जिसे द मोस्ट इनफेमस रॉबर कहा जाता था। एक्चुअली में ये कोई चोर नहीं था बल्कि एक पुलिसमैन था और ये अपने आसपास के एरियाज में चोरी करता था लंच ब्रेक में, और उसके बाद वहाँ पे खुद ही इन्वेस्टिगेट करने आता था। ये बहुत ही शातिर तरीकों से अपने काम को अंजाम देता था, पर फिर इसे एक सैंडविच की वजह से पकड़ा गया। ये लंच ब्रेक में अपने दोस्त की सैंडविच लेके गया था और उसी सैंडविच की वजह से इसके दोस्त ने उसे पकड़ लिया। इसको सबसे स्मार्टेस्ट या डम्बेस्ट क्या कहना चाहिए? कमेंट में ज़रूर बताना। नंबर फोर्टीन आपको शायद ही क्रिकेट के इस रूल के बारे में पता होगा। तो रूल ये है कि अगर कोई फील्डर पिच के पास खड़ा है और सूरज की वजह से अगर उसका शेडो पिच पे गिर रहा है तो बॉल डालने से लेके जब तक बैट्समैन बॉल को हिट ना कर दे, तब तक फील्डर्स मूव नहीं कर सकते, वरना इससे बैट्समैन डिस्ट्रैक्ट होता है और आउट होने पर नो बॉल मिल सकता है। दोस्तों, अगर आपको इंग्लिश अच्छे से आती है तो इंडिया में आपको जॉब मिलने के बहुत ज़्यादा चांस मिलते हैं। और डुओलिंगो एक फ्री लैंग्वेज लर्निंग ऐप है, जिससे आप 30 से भी ज़्यादा लैंग्वेज फ्री में सीख सकते हो, बिना एक भी रुपया खर्च किए। इंग्लिश, स्पेनिश, फ्रेंच जैसे मुश्किल लैंग्वेज आप यहाँ पे बहुत ही आसानी से सीख सकते हो, क्योंकि ये आपको किसी गेम की तरह सिखाते हैं। जैसे कि यहाँ इंग्लिश में माई हाउस दिया हुआ है तो इसका ट्रांसलेशन होगा मेरा घर। तो अगले क्वेश्चन में इंग्लिश में माई कार इज़ स्मॉल दिया हुआ है तो इसका ट्रांसलेशन हिंदी में होगा मेरी गाड़ी छोटी है। देखा कैसे आसानी से आप अपनी फेवरेट लैंग्वेजेस सीख सकते हो। इसमें ना कोई एड्स हैं, ना कोई कॉस्ट, बिल्कुल फ्री है। और अगर आपके पास टाइम नहीं होता तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, डेली के बस 10 मिनट ही इस ऐप पे काफी है। इसमें आपको लेवल आते हैं और धीरे धीरे लेवल एडवांस बनते हैं और लैंग्वेज सीखने में आपका इंटरेस्ट बना रहता है। यहाँ हर एक लैंग्वेज में कई टाइप्स भी हैं, जैसे फूड एक्सेट्रा। तो वेट किसका कर रहे हो, डाउनलोड करो डुओलिंगो आपकी फेवरेट लैंग्वेज आसानी से और फ्री में सीखने के लिए। नंबर थर्टीन, दोस्तों क्या आपको इंडिया की सबसे चीपेस्ट वेडिंग पता है? वो थी मुकेश अंबानी की बेटी की। हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, इंडिया के रिचेस्ट मैन की बेटी की शादी सबसे चीपेस्ट शादी थी, क्योंकि अगर हम रेशियो में देखें तो एक आदमी अपनी बेटी की शादी में तीन चार साल की मेहनत के पैसे लगाता है, और उसी रेशियो से देखें तो अंबानी ने अपनी बेटी की शादी के लिए अपने बस एक दिन की कमाई के पैसे ही लगाए थे। मुकेश अंबानी ने अपनी बेटी की शादी 750 करोड़ में की थी, जितना कि उनकी डेली इनकम है। तो उस हिसाब से ये चीपेस्ट इंडियन वेडिंग है। नंबर ट्वेल्व, सभी इंसेक्ट्स में बस हनी भी एक ऐसा इंसेक्ट है जो कि ह्यूमन के फेस को आइडेंटिफाई कर सकता है। यानी अगर आप हनी बी के साथ कुछ करते हो तो हनी बी को ये पता होता है कि आप कौन हो और दूसरा कौन है, भले ही आप 20 लोगों के ग्रुप में क्यों ना खड़े हो। ये बिल्कुल बड़े एनिमल जैसे डॉग और कैट्स की तरह हैं, जैसे वो अपने मालिक को पहचान सकते हैं, वैसे ही हनी बी भी फेस को पहचान सकती है, इतनी छोटी सी क्रीचर होने के बाद भी। नंबर इलेवन, ओक्लाहोमा में रहने वाले लोगों को हैमबर्गर्स खाना बहुत पसंद है, बहुत यानी कि बहुत ही। वहाँ के लोगों को हैमबर्गर इतना पसंद है कि वहाँ पे इसके लिए खास एक रूल भी रखा गया है। तो रूल इस तरह का है कि आप अपने दोस्त या अपने घर वालों के किसी भी हैमबर्गर में से बाइट नहीं ले सकते, वरना आपको जेल होगी। अगर आपका दोस्त या फैमिली मेंबर अलाउ करते हैं तो कोई बात नहीं, पर अगर आप खाते हो और पुलिस आपको देख लेती है या कोई कंप्लेन कर देता है तो आपको जेल में लेके जाएंगे और आपको दो से तीन दिन जेल में बिताने पड़ेंगे, बस एक हैमबर्गर का बाइट लेने की वजह से। नंबर टेन, जापान में एक ऐसा फोन है जिसे यूज करके आप मरे हुए लोगों को फोन कर सकते हो, यानी कि इस फोन का यूज करके आप मरे हुए लोगों को बुला सकते हो। ये वर्क करता है या नहीं ये हम नहीं जानते, पर कुछ लोग जिन्होंने इस फोन को यूज किया है वो ये कहते हैं कि उन्हें इस टेलीफोन से काफी अजीबोगरीब आवाज आ रही थी और वो आवाजें ऐसी लग रही थी जैसे कि कोई उनसे हेल्प मांग रहा हो। ये एक नहीं बल्कि आठ नौ लोगों ने एक्सपीरियंस किया है। तो आपको क्या लगता है, हमें नीचे कमेंट्स में जरूर बताना। नंबर नाइन, आप किसी भी देश में रहते हो तो उस देश का सिटीजनशिप कार्ड आपके पास ही होता है, जैसे कि इंडिया का आधार कार्ड। पर इंडिया में और पूरे दुनिया में ये बस इंसानों के लिए होता है, पर हांगकांग में बात थोड़ी अलग है। हांगकांग में अगर आपके पास कोई पेट है जैसे कि बिल्ली, कुत्ता, रैबिट, इवन अगर आपके पास बर्ड है तो आपको उसका आईडी कार्ड बनाना होगा जिसमें ये लिखा होता है कि ये एनिमल हांगकांग का रहने वाला है और ये कार्ड उसका प्रूफ है। ये काफी वियर्ड रूल है पर it's fact. Number eight, आप जान के हैरान हो जाओगे कि फिश भी डूबने की वजह से मरती है। कई बार पैदा होते ही फिश डूब जाती है और कुछ बार बड़ी होके कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है जिसमें वो सही से सांस नहीं ले सकती, जैसे कि गिल्स अटक जाएं तो वो मर जाती है। और अगर ये फिश सतह पर रहती है और अगर वो पानी की गहराई में जाने की कोशिश करती है तो भी वो मर सकती है पानी के प्रेशर की वजह से। तो इसका मतलब है कि फिश भी डूब के मर सकती है। नंबर सेवन, ट्विटर में कुछ लोग ऐसे हैं जो कई बार लिमिट क्रॉस कर देते हैं, जैसे कि डिलीट नाम का एक अकाउंट था जिसने 15 मार्च 2007 में मैसेज किया था गोइंग आउट फॉर लंच, और उसके बाद किसी वजह से आईडी इनएक्टिव हो गई या इसने ट्विटर डिलीट कर दिया और उसके करीब 13-14 साल बाद 25 जुलाई 2021 में वापस आके मैसेज किया बैक फ्रॉम लंच। अगर ये बस तुक्के से हुआ है तो कमाल की बात है, पर अगर इसने ऐसा जानबूझ के किया है तो इसके पेशेंस के लिए एक सैल्यूट तो बनता है। नंबर सिक्स, जमाइका ही बस वर्ल्ड में ऐसी कंट्री है जिसका फ्लैग सबसे अलग है, क्योंकि दुनिया में ये एक लौता ऐसा फ्लैग है जो कि रेड, व्हाइट और ब्लू कलर से नहीं बना है। पूरे वर्ल्ड में सारे फ्लैग में रेड, व्हाइट, ब्लू कलर अपने अंदर कहीं ना कहीं कंटेंट रखते हैं, पर जमाइका के फ्लैग में इन तीनों में से एक भी कलर नहीं है। जमाइका के फ्लैग में ब्लैक, डार्क ग्रीन और येलो कलर का यूज हुआ है। नंबर फाइव, अगर मैं आपसे कहूं कि दुनिया में एक ऐसी जगह है जहां लोग पत्थर के नीचे रहते हैं, जानिए स्पेन में मौजूद सेनेटिल नाम की जगह के बारे में। यहाँ के लोग दुनिया के सबसे बड़े पत्थर के नीचे रहते हैं। ये कमाल की बात है क्योंकि ये लोग इतने सालों से इस पत्थर के नीचे रह रहे हैं और आज तक एक भी बार इनको डर नहीं लगा। यहाँ भूकंप या कुछ भी हो जाए फिर भी ये इस पत्थर के नीचे रहने से डरते नहीं। इनकी माने तो ये पत्थर सारी चीजों से इनकी जान बचाता है। ये पत्थर इनका गार्डियन है और ये बहुत सारे पत्थर का ग्रुप या कोई पहाड़ नहीं है, ये बस एक ही पत्थर है। नंबर फोर, आपको मशहूर cartoon character SpongeBob and SquarePants के बारे में तो पता ही होगा। हाल ही में एक साइंटिस्ट को अटलांटिक ओशन में एक अंडर वाटर माउंटेन के पास एक काफ़ी कमाल की चीज़ दिखी। वहाँ पे एक येलो स्पंज था, जो कि एक एनिमल ही है, और एक पिंक स्टारफिश थी, जो कि वहाँ पाई जाती है। कमाल की बात है यार, एकदम उस शो जैसा। नंबर थ्री, साइंटिस्ट को एक ऐसा बर्ड मिला जो बहुत ही ज़्यादा अजीब था। ये एक साइड से मेल था और एक साइड से फीमेल। ये ऐसा लगता था जैसे कि साइंटिस्ट ने इन्हें मर्ज कर दिया हो। ये ऐसा है जैसे दो जुड़वा बच्चे हो। और साइंटिस्ट कहते हैं इसके पीछे का रीजन है रेडिएशन। फोन के रेडिएशन की वजह से ये बर्ड पेट में ही अंडे के साथ मर्ज हो गया और उसकी वजह से ये ऐसी अजीब चीज हो गई है। नंबर टू, पुलिस के यूनिफॉर्म में ये रस्सी क्यों होती है? अगर आपने भी कभी सोचा है तो आज मैं आपको बताऊँगा। तो पुलिस के कंधे पे ये अटैच, ये बस एक रस्सी नहीं होती बल्कि एक सीटी होती है जो बहुत लाउड होती है और ये जेब के अंदर होती है, इसलिए हमें दिखती नहीं। इस सीटी के दो काम होते हैं। पहला, इसे ट्रैफिक पुलिस यूज करती है ट्रैफिक कंट्रोल करने के लिए, और अगर किसी रोड पे ट्रैफिक पुलिस नहीं है और कोई पुलिस बाजू से जा रहा है तो वो इस सीटी से ट्रैफिक पुलिस का काम कर सकता है। और उस सीटी के दो काम है कि अगर पुलिस वाला किसी मिशन पे है और अगर उसे मदद चाहिए होती है या वो किसी मुसीबत में फंस जाता है, कहीं अंधेरे में फंस जाता है या कहीं गिर जाता है, तो वो इस सीटी की मदद से किसी दूसरे पुलिस वाले को अपनी मदद के लिए बुला सकता है या उन्हें सावधान कर सकता है। तो इन्हीं कामों के लिए ये रस्सी होती है। नंबर वन, फ्यूचर के स्मार्टफोन कैसे होंगे, यानी कि साल 2030 तक हमारे फोन कैसे हो जाएंगे। देखा जाए तो हमने पिछले 10 सालों में यानी कि 2010 से 2020 तक फोन में इतनी तरक्की कर ली है कि 2030 के फोन्स आपका दिमाग हिला देंगे। पर फिर भी हम कुछ ऐसी बात बताएंगे जो 2030 के फोन्स में गारंटी होंगे। सबसे पहली बात, फ्लिप फोन। ये फोन नॉर्मल फोन की तरह होंगे, पर बस एक मिनट में आप इन फोन्स की साइज एडजस्ट कर पाओगे, यानी कि आप खुद अपने फोन को छोटा या बड़ा कर सकते हो। हर तरह के फोन को आप एक फोन में ले पाओगे। फिर इन फोन्स का एआई भी अलग लेवल का होगा जो आप इमेजिन में नहीं कर सकते। बस यही नहीं, आप इन फोन से होलोग्राम जैसे फीचर्स भी देख पाओगे, यानी मूवी शोज आप थ्री में देख पाओगे। और टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट की वजह से इतना तो श्योर है कि गेम के ग्राफिक्स इतने amazing हो जाएंगे कि आपको लगेगा कि आप रियल लाइफ वीडियो देख रहे हो। उस समय तक ऐसे ऐसे फीचर्स आ जाएंगे कि मोस्टली आप अपना 80% काम फोन पे ही कर पाओगे। फोन्स के रैम की बात करें तो वो 30 जीबी रैम तक की स्पीड मिल जाएगी, जो आजकल कुछ ही पीसी में मिलते हैं। नॉर्मल पीसी कई 16 जीबी रैम तक मिलते हैं और आजकल इतने रैम के फोन्स भी आते हैं। उस हिसाब से उस समय तक 30 जीबी रैम और 400 जीबी तक की स्टोरेज भी आपको मिल ही जाएगी। और ये फोन्स बस 10 मिनट में फुल चार्ज हो जाएंगे। इस video को शेयर करना, क्योंकि आप ऐसी वैसी video तो शेयर कर देते हो लेकिन इंफॉर्मेटिव video को छोड़ देते हो। तो इस video को अपने फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और जैसे कि आप देख सकते हो कि हमारे देश में कोविड की वजह से हालात बहुत खराब हैं, तो आपका और अपने अपनों का बहुत ख्याल रखिएगा। video पसंद आई तो लाइक करना, क्योंकि अगर यहाँ तक देखी है तो पसंद आई होगी। और चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल आइकन को दबाना मत भूलना। And thanks for watching this video.